8 AUGUST 2023 को चौथी शिफ्ट में जो जीके जीएस के क्वेश्चन पूछे गए थे तो उनको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि जीके जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो क्या कुछ क्वेश्चन थे। तो चलिए शुरू करते हैं। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम कब बदला गया? तो देखिए, राजीव गांधी जो खेल रत्न पुरस्कार है, एक्चुअली इसका नाम अभी मेजर ध्यानचंद अवार्ड कर दिया गया है, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, ठीक है। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार खेल के क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार है खिलाड़ियों के लिए जो दिया जाता है। तो 2021 में इसका नाम बदल दिया गया और 2021 में इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद अवार्ड कर दिया गया। ध्यानचंद जो थे वो हॉकी के जादूगर के नाम से ही फेमस थे, हॉकी के खिलाड़ी थे इंडिया के। जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो जो जाकिर हुसैन है वो किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो तबला बजाते हैं, तबले से संबंधित है, तबला प्लेयर है, तबला वादक हैं। आगे चलते हैं। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो फेमस एक पुष्कर मेला है, वो कहाँ आयोजित किया जाता है? तो पुष्कर जो है, पुष्कर का जो मेला है वो राजस्थान के अजमेर में आयोजित किया जाता है। अब एशियाई कुश्ती championship 2023 silver medal winner winner 53 kilogram category, यानी कि तिरपन किलोग्राम कैटेगरी में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में सिल्वर मेडल किस खिलाड़ी ने जीता था, उसका नाम हमें बताना था। तो अमित पंघाल, अमित पंघाल नाम के जो खिलाड़ी है तिरपन केजी कैटेगरी के, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, भारत के खिलाड़ी हैं। भरतनाट्यम को किस ग्रंथ से लिया गया? तो भरतनाट्यम का जो ये पूरा लेखा जोखा है किस ग्रंथ से इस, इसको लिया गया है? तो नाट्यशास्त्र से लिया गया। Total medal won by Maharashtra in fifth Khelo India youth game 2023, यानी कि महाराष्ट्र के द्वारा कुल कितने मेडल जीते गए पांचवें खेलो इंडिया युवा गेम्स में जो कि 2023 में आयोजित हुए थे? तो एक सौ इकसठ मेडल्स टोटल जीते गए हैं, जिसमें से ऑलमोस्ट 56 मेडल्स थे जो गोल्ड मेडल्स थे। तो एक सौ इकसठ मेडल महाराष्ट्र ने जीते, टॉप में रही हैं। और दूसरा स्थान जो था वो राजा हरियाणा का था। आगे चलते हैं। Which award given to Guru Vipin Singh? Guru Vipin Singh को कौन सा अवार्ड दिया गया था 1966 में? तो संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड जो दिया ये 1966 में गुरु विपिन सिंह को दिया गया था। Seven ideas mention in Indian budget 2022-23, तो 2022-23 के बजट, भारतीय बजट में जो सात आइडिया बताए गए थे उनको किस नाम से आमतौर पर जाना जाता है? तो सप्तऋषि के नाम से उनको जाना जाता है। आगे चलते हैं।
कौन सा अनुच्छेद राज्यों की न्यायिक शक्तियों से संबंधित है? तो देखिए राज्यों को जो न्यायिक शक्ति प्रदान की जाती है, यानी कि उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय की जो शक्तियां है उनके बारे में विवरण मैं आपको बता रहा हूं। तो ये आर्टिकल नंबर 13, 32, 132, 133 और 226 में मेंशन है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ? मुस्लिम लीग का गठन 1906 में ढाका में हुआ। ढाका बांग्लादेश की कैपिटल है। 1906 में हुआ था, 30 दिसंबर 1906 को मुस्लिम लीग का गठन हुआ था ढाका में, बांग्लादेश में। आर्टिकल 16 किस चीज से संबंधित है पूछा गया था। तो आर्टिकल 16 जो है रोजगार के सभी को समान अवसर मिले इस चीज से ताल्लुक रखता है, इक्वल अपॉर्चुनिटी एम्प्लॉयमेंट। तो ये कुछ क्वेश्चन जो कि SSC CHSL के एग्जाम में पूछे गए थे।